नमस्कार मित्रांनो, जीनियस साइंसमध्ये आपलं मनापासून खूप खूप स्वागत आहे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में अभी हम पढ़ने वाले हैं Freezing point depression, यानी कि Freezing point बोले तो क्या, यानी कि एक्चुअली Freezing point का मीनिंग और उसका जो Freezing point का जो depression रहता है वो depression किस तरह से क्रिएट किए जाता है, इसके बारे में अभी हम पढ़ने वाले हैं। अ, अभी आप तो जो थंबनेल वगैरह हेडिंग वगैरह देख के आप तो बहुत कुछ समझ गए होंगे। कुछ तो फ्रीज है, कुछ तो फ्रीज है, कुछ तो ठंडा है, ठीक है नहीं। समर के सीजन में इतनी बहुत सी गर्मी है और इस गर्मी में हम Freezing point के बारे में लर्न कर रहे हैं। मजा आ रहा होगा ना आपको, मजा येत असेल ना? हं? Freezing point तर एक लक्षात घ्या, फ्रीज होणे म्हणजे काय या संदर्भात आपण थोडक्यात जाणून घेऊया। फ्रीज होणे म्हणजे काय? ओके, फ्रीज, फ्रीज म्हणजे, अ, जो एखादा सॉलिड लिक्विडमध्ये असेल तर लिक्विडचं रूपांतर सॉलिडमध्ये करणे त्याला आपण फ्रीज असं म्हणतो। पण तो फ्रीज होण्याचा जो काही टेम्परेचर असेल that is called as freezing point. आणि वो सब लिक्विड के बारे में Freezing point एक अलग रहता है। मैं इस वीडियो के साइड में मैं आपको Freezing point के बारे में मैं आपको बता रहा हूं। देखो इस तरह से एक साइड में मैंने एक व्यू लेके रखा है, बहुत सा सुंदर सा व्यू है। देखो एक फोटो लेके रखी है मैंने, कितनी सुंदर फोटो है। एक पोलर रीजन की फोटो है, पोलर रीजन में यानी कि, अ, दक्षिण ध्रुव और उत्तर ध्रुव में, दक्षिण और उत्तर ध्रुव के ऊपर इस तरह से आपको, अ, समंदर में आइस मिल जाता है। लेकिन ये पानी का आइस में कन्वर्ट होने के लिए उसे जो कुछ भी टेम्परेचर लगता है, ये टेम्परेचर आपको मालूम है। अगर आपने टेंथ में लर्न किया है तो टेंथ में अगर थोड़ा अच्छा सा खासा सा ध्यान लगा के आपने अगर पढ़ा है तो आपको इसके बारे में मालूम होगा। Zero degree, four degree centigrade to zero degree centigrade, यानी कि जैसे कि टेम्परेचर, वाटर का टेम्परेचर फोर डिग्री सेंटीग्रेड पे आता है तो उससे अगर धीरे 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 डाउन होते जाता है तो वाटर का साइज बढ़ जाता है, ठीक है ना, वाटर का साइज बढ़ जाता है। और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे उसकी साइज सबसे ज्यादा होती है, तो यानी कि फ्रीज होता है ये। लेकिन ये Freezing point क्या है, ये किस तरह से फ्रीज होता है, अगर फ्रीज होने के लिए उसमें कुछ चेंजेस हम कर सकते हैं क्या, अगर कोई मटेरियल अगर हम अंदर डाल देते हैं, कुछ में कुछ में उसमें ऐड करते हैं तो Freezing point उसका बदल सकते हैं क्या, तो इस बारे में इस वीडियो में हम बहुत अच्छी तरह से पढ़ने वाले हैं।
बच्चों, मैं हूं sanjay sirsath और आप देख रहे हैं genius science यूट्यूब चैनल। अभी तक चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ और सबसे ज़्यादा वीडियो देखने में आप इतने भावनाओं में खो जाते हैं, इतना, इतना ये वीडियो आपको समझ में आता है कि आपका कंसंट्रेशन थोड़ा भी इधर उधर नहीं होता। सीधा सा एक लाइक करने में भी आप, आपका थम नहीं जाता। तो इसलिए मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि जल्दी से इसे लाइक करिए और एक थोड़ा सा समय निकाल के अपने दोस्तों तक इसकी लिंक भी पहुंचाइए, क्योंकि मैं आपके लिए जैसा टाइम निकाल रहा हूं वैसा आप ही अपने दोस्तों के लिए थोड़ा सा टाइम निकालो। मैं घंटों घंटे आपके लिए टाइम निकालता हूं, तो आपके दोस्तों के लिए आप खाली एक सेकंड एक मिनट का टाइम निकालो और उसे शेयर करो। चलो दोस्तों, हम देखते हैं कि एक्चुअली Freezing point क्या है। Freezing point depression, ये जो depression है ये हम बाद में लर्न करते हैं। पहले हम लर्न करते हैं, पहले हम पढ़ते हैं कि what is mean by freeze. Freeze किसे कहते हैं, Freezing point किसे कहते हैं। आपने जनरली तो देखा होगा, अगर कोई पोल रीजन पे जाके यानी कि ठंड रीजन पे अगर कभी आप, अ, सैर करने के लिए गए होंगे, कभी घूमने के लिए गए होंगे, यानी कि कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में वगैरह जो कुछ भी ठंडा एरिया है, मैं तो जा चुका हूँ, मैं तो घूम चुका हूँ, मैं घूम के आया हूँ। मैं अकेला नहीं तो मेरे माँ बाप को साथ में लेके गया था, मेरे माँ बाप को साथ में लेके गया था। और वो ट्रेन में नहीं तो एरोप्लेन में, श्श्श, इस तरह से प्लेन में लेके गया। खुद तो बहुत घूम सकते हैं, बीवी बच्चों के साथ में तो बहुत भी घूमते हैं, बहुत भी म-, म-, मौज मज़ा करते हैं, लेकिन आपके माँ बाप के साथ जाने में जो कुछ मज़ा है वो अलग है और वो मज़ा मैंने ले ली है। ज़िंदगी में आप भी कभी आगे चल के बड़े हो जाओगे, पढ़ोगे लिखेगे, बड़े हो जाओगे, तो अपने माँ बाप को कभी मत भूलना। माँ बाप, माँ बाप को इस तरह से एक बहुत अच्छी सैर करा के लाना। ओके, चलो, तो Freezing point यानी कि ठंडी रीजन में आप अगर देखते हैं तो वहां बर्फी बर्फ रहता है, बर्फी बर्फ रहता है, चारों ओर बर्फ रहता है। लेकिन ये बर्फ कहां से आता है? तो दोस्तों ये बर्फ आकाश से एक छोटे-छोटे पार्टिकल के स्वरूप में जमीन पर गिरता है, जमीन पे, यानी कि बर्फबारी कहते हैं हम उसे। हिमाचल प्रदेश हो वगैरह वगैरह, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड का बद्रीनाथ, केदारनाथ वगैरह, गंगोत्री, यमुनोत्री का जो एरिया है ना, वहां आपको बर्फ देखने को मिलता है, वो नीचे वाला एरिया। अगर आप हिमालय में जाते हैं तो हिमालय में आपको चारों ओर आपको बर्फ देखने को मिलेगा। लेकिन हिमालय को, हिमालय में बोले तो कहां से आएगा? देखो, अगर आप इधर जम्मू कश्मीर से लेके अगर नकाशा यानी कि भारत का, इंडिया का नकाशा अगर आप इमेजिन करते हो तो जम्मू कश्मीर से लेके इधर आप अरुणाचल प्रदेश तक, यानी कि चाइना की इधर की बॉर्डर तक ये आपको हिमालय देखने को मिलता है और यहां चारों ओर आपको बर्फ ही बर्फ देखने को मिलता है। तो इसलिए मैं आपको कहता हूं कि ये बर्फ कैसे तैयार होता है। अगर हम आकाश में जाते हैं तो आकाश में 3 किलोमीटर के ऊपर, जो एरोप्लेन्स रहते हैं हमारे, एरोप्लेन थ्री किलोमीटर के हाइट से, हाइट के ऊपर से जब ट्रैवल करते हैं तो वहाँ जीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रहता है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के बाद आगे का जो, यानी कि जैसे जैसे हम नीचे आते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर बढ़ जाता है, और जैसे ऊपर जाते तो टेम्परेचर डिक्रीज होता है, और उससे भी अगर हम ऊपर जाते तो टेम्परेचर और बढ़ता है, बढ़ने लगता है, और उसके ऊपर जाएंगे तो और टेम्परेचर डिक्रीज होता है, यानी कि ये लेयर्स है। लेकिन जमीन के ऊपर ये जो आप फोटो देख रहे हैं यहाँ, ये बहुत सी सुंदर सी फोटो मैंने आपके लिए यहाँ लेके रखी है। तो ये बर्फ किस तरह से तैयार होता है, Freezing point हम किसे कहते हैं, चलो मैं आप, आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया, दे दिया मैंने। तो चलो हम देखते हैं कि define freezing point of a liquid, freezing point of a liquid यानी कि freezing point of a liquid. Freezing point बोले तो क्या डेफिनेशन हम देखते हैं, देखो चलो डेफिनेशन देखते हैं। The freezing point of a liquid is a temperature. देखो इट इज अ टेम्परेचर, ये एक टेम्परेचर है। Freezing point of a liquid, किसी भी लिक्विड को अगर आप कहते हैं तो, अ, पानी का भी हम सॉलिड में कन्वर्ट कर सकते हैं, पानी का भी बर्फ बना सकते हैं, सॉलिड में कन्वर्ट होता है, ऑयल भी सॉलिड में कन्वर्ट होता है, यानी कि हर एक चीज आपको थ्री स्टेट्स में आप अवेलेबल कर सकते हैं, थ्री स्टेट्स में उसे कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी कि अगर ऑयल है तो ऑयल का अगर हम ज़्यादा और भी टेम्परेचर अगर हम डिक्रीज करते हैं तो और भी टेम्परेचर डिक्रीज करने के बाद इसका कन्वर्जन सॉलिड में हो जाता है, वो फ्रीज होता है। आप कभी-कभी कोकोनट ऑयल आपके सर को लगाने के लिए, बालों को लगाने के लिए आप इस्तेमाल करते होंगे। ठंडे काल में यानी कि विंटर सीजन में ये पूरा ठंड हो जाता है, जम जाता है वो, और जमने के बाद उसे हम, अ, सॉलिड में कन्वर्जन कहते हैं, उसे हम Freezing point कहते हैं। और आइस के बारे में हम देखते हैं तो जीरो फोर डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे आता है तो वो जम जाता है, वो सॉलिड में कन्वर्ट होता है। और दूसरी भी कुछ मटेरियल हम देखते हैं तो उसमें जिस जस-, जैसे जैसे अगर हम सॉलिड भी अगर अंदर ऐड कर देते हैं तो उसके Freezing point में बदल पड़ता है। वो किस तरह से बदल पड़ता है, किस तरह से चेंज होता है, ये हम आगे देखेंगे। तर मित्रांनो, अ, हे जे काही मी शिकवतोय, हे जे काही घेतोय तुम्हाला मराठी, हिंदी आणि इंग्रजीमधून सांगतोय। मराठीमधून सांगत सांगत तुम्हाला हिंदीमधून एवढ्यासाठी सांगतोय, हिंदी में मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो कि हमारे रेस्ट ऑफ महाराष्ट्र है, वो बहुत, बहुत सारे बच्चे बहुत रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सर आपकी टीचिंग की मेथड बहुत अच्छी है और हमें, अ, खाली आपका, अ, इशारे से बहुत हमें कुछ समझ सकते हैं, तो आप अगर हिंदी में बोलेंगे तो हमें बहुत हेल्प होगी, इस, ऐसे बोलते हैं, ऐसा रिक्वेस्ट करते हैं। इसलिए मुझे हिंदी में पढ़ाना कंपलसरी, यानी कि कंपलसरी नहीं है, फिर भी मैं उनके लिए मैं कुछ तो कर रहा हूँ, करने की कोशिश कर रहा हूँ। हिंदी तो उतनी मेरी बहुत ही स्मार्ट नहीं है, बहुत ज़बरदस्त नहीं है, फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूँ, आगे चल के मैं अच्छी तरह से हिंदी बोलने की, अ, कोशिश कर रहा हूँ, आगे चल के मैं बहुत अच्छी तरह से बोल, बोल पाऊंगा। ओके, तो freezing point of liquid is a temperature, ये एक टेम्परेचर है एट विच जिस टेम्परेचर पर at which its vapour pressure of liquid as well as solid form becomes equal. और एक बार देखो, ये एक टेम्परेचर है और इसी टेम्परेचर पर वेपर प्रेशर ऑफ लिक्विड यानी कि लिक्विड का vapour pressure as well as solid form becomes equal, यानी कि उसका सॉलिड फॉर्म और वेपर प्रेशर दोनों का प्रेशर जब इक्वल होगा तब भी ये लिक्विड का कन्वर्जन सॉलिड में होगा, यानी कि liquid converted into solid, liquid का सॉलिड में कन्वर्जन होता है। इसे हम Freezing point कहते हैं। यानी कि जो कुछ भी टेम्परेचर होगा, जो कुछ भी टेम्परेचर है, ये temperature it is different for different materials, different liquid के लिए ये डिफरेंट होता है। इसलिए मैं आपको कहता हूं कि freezing point it is a temperature at which that liquid material converts into solid. Okay, और एक डेफिनेशन, और एक डेफिनेशन मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। देखो, okay, freezing point is the temperature. Freezing point क्या है? Freezing point is the temperature at which liquid and solid phases of substances are in the coexist. Liquid state and solid state ये कैसे रहते हैं बोले? कोएग्जिस्ट रहते हैं। कोएग्जिस्ट बोले तो परफेक्टली एग्जिस्टेंस में आपको देखने को मिलता है, means that is in coexist liquid and solid. यानी कि जैसे हम बताएं, अगर उससे थोड़ा भी टेम्परेचर अगर डिक्रीज होता है तो वो सॉलिड में कन्वर्ट होता है, और उससे थोड़ा भी टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो वो लिक्विड में कन्वर्ट होता होगा। यानी कि that converts into solid, liquid to solid and solid to liquid just by decrease और increase in temperature. That point is called as freezing point. Okay, समझ में आया ना आपके? आया होगा। बहुत मजा कर रहे हो, बहुत ऐश कर रहे हो, कुछ डिफिकल्टीज है तो मेरे साथ डिस्कस भी करो, मैं आपके लिए हूँ, मैं टीचर हूँ, यानी कि टीचर, पूरे टीचर एक स्टूडेंट के लिए होता है, और तुम मेरे स्टूडेंट हो, तुम मेरे बच्चे हो, तुम मेरे भाई हो, तो मैं आपके लिए हूँ। आपके जो कुछ भी डाउट्स है, जो कुछ भी डिफिकल्टी है, कमेंट करके मुझे बता सकते हैं और मैं उसके ऊपर नया सा वीडियो बना के मैं आपके लिए पेश करूंगा, आपके सामने पेश करूंगा। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि टीचर से ज़्यादा स्टूडेंट होशियार होता है। अगर कुछ डाउट है, कुछ एक नई आपकी कुछ कल्पना है, कुछ इमेजिनेशन है, तो वो मुझे बताते करो। ओके, चलो आगे का डेफिनेशन क्या है, आगे का पार्ट हम देखते हैं, depression ऑफ Freezing point. अभी मैंने आपको बता दिया कि Freezing point क्या है, Freezing point क्या है मैंने बता दिया। ये एक टेम्परेचर है और जैसे जैसे लिक्विड का टेम्परेचर हम डिक्रीज करते जाते हैं वैसे वैसे उसका साइज में बदल होता है। लेकिन ऐसा एक टेम्परेचर आता है कि उस टेम्परेचर पे that liquid converted into solid, liquid का कन्वर्जन सॉलिड में होता है। ओके, तो आगे हम देखते हैं, देखो what is depression of freezing point. मैं अभी मेरी तरफ से बताता हूं, ये जो मैंने जो टेक्स्ट लिया है, ये जो मेरी जो नोट्स है, ये नोट्स आपको अपने वेबसाइट पे मिलेंगे। वेबसाइट, अ, थोड़ा सा, अ, संडे मंडे के एक तीन चार दिनों में मैं चालू करने का कोशिश कर रहा हूँ। तो वेबसाइट पे ये पूरे नोट्स आपको मिल जाएंगे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, what is depression of freezing point? Freezing point depression क्या है? तो देखो, अगर कोई सब्सटेंस है, सब्सटेंस है, कोई लिक्विड है, और वो लिक्विड अगर 10 डिग्री सेंटीग्रेड को फ्रीज होता है, क्या कह रहा है समझो, एक मटेरियल है और वो मटेरियल 10 डिग्री सेंटीग्रेड को फ्रीज होता है, यानी कि that is converted into liquid to solid at 10 degree centigrade. अगर हम उसी लिक्विड में, अगर उसी लिक्विड में अगर हम कुछ नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड कर देते हैं तो उसका वेपर प्रेशर चेंज होता है, ये भी आपको मालूम है। और नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड करने से उसका जो कुछ भी वेपर प्रेशर बदलता है, वेपर प्रेशर बदलने से उसका Freezing point भी बदलता है, depression होता है। यानी कि अगर ये चार टेन डिग्री सेंटीग्रेड को फ्रीज हो रहा है तो समझो ये फाइव डिग्री सेंटीग्रेड को फ्रीज होगा, डिप्रेस होगा, ये कम से कम डिग्री सेंटीग्रेड को फ्रीज होगा। ओके, देखो चलो आगे मैं बताता हूं आगे क्या है। Okay, the difference between the freezing point of pure solvent T zero, क्या है? प्योर सॉल्वेंट है तो प्योर सॉल्वेंट का Freezing point क्या है? देखो, difference between the freezing point of pure solvent, जो कुछ भी बच्चे अभी, अ, अ, लाइव सेशन देख रहे हैं, मैं उन सब बच्चों को रिक्वेस्ट करता हूं कि आप, अ, पर्सनल कमेंट मत करिए, पर्सनल कमेंट मत करिए। ओके, पर्सनल कमेंट मत करिए, आपका कंसंट्रेशन यहां पढ़ने में लगाइए। ओके, तो देखो, difference, difference between the freezing points of pure solvent T zero and solution, यानी कि जब प्योर सॉल्वेंट है तो उसका Freezing point हम सॉल्वेंट का T zero degree centigrade imagine करते हैं, और जब ये solution बन जाता है, यानी कि इसमें जब हम सोल्यूट ऐड करते हैं तो सोल्यूट ऐड करने के बाद इसका Freezing point बदलता है, तो T is, is called as depression of freezing point of pure solvent due to addition of non-volatile solute, यानी कि नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड करने के बाद इसका Freezing point बदलता है, ये डिप्रेस होता है, ये कम होता है, तो इसे हम कहते हैं depression of freezing point. Depress हो जाता है, वो कम हो जाता है। ओके, तो देखो, it is denoted by delta T F, इस तरह से डेल्टा टी एफ।
This is the depression of freezing point, okay, and is given by, तो इक्वेशन क्या है देखो, this is the TF is equals to, TF is equals to, देखो इस तरह से T delta TF is equals to T zero minus T, क्योंकि मैंने आपको बताया था जब वो सॉल्वेंट रहता है, जब वो सॉल्वेंट रहता है तब उसका टेम्परेचर Freezing point उसका ज़्यादा रहता है। मैंने बताया था आपको कि that may be 10 degree centigrade, imagination के लिए, एक समझ पान, समझने के लिए एग्जाम्पल दे रहा हूं। यानी कि जब वो सॉल्वेंट में है तो उसका डिग्री, अ, Freezing point है 10 डिग्री सेंटीग्रेड, और जब इसमें हम नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड करते हैं तो उसका Freezing point बदलता है और वो आगे जाके बनता है टी। और इन दोनों का जब हम डिफरेंस ले लेते हैं, यानी कि टी के बजाय ये हुआ समझो 5 डिग्री सेंटीग्रेड, पहला था 10 डिग्री सेंटीग्रेड, बाद में ये बन गया 5 डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहां क्या है देखो, तो इस तरह से delta T F is equals to 10 degree centigrade minus 5 degree centigrade is equals to 5 degree centigrade. This is the depression of freezing point. अगर 2 के बजाय हम थोड़ा सा बदल सकते हैं, समझो 4 डिग्री सेंटीग्रेड ऐसा इमेजिन करेंगे तो ये रहा समझो 4 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर हम दोनों का डिफरेंस लेते हैं तो this difference is called as 6 degree centigrade and this difference it is known as depression of freezing point. Freezing point में depression हुआ। और इसके पहले मैंने आपको बताया था elevation of boiling point. Elevation of boiling point बोले तो समझो वो लिक्विड, अगर कोई भी लिक्विड है, अगर वो सिक्स डिग-, सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड को बॉईल होता है, कितने 60 डिग्री सेंटीग्रेड को अगर वो बॉईल होता है और उसमें अगर हम नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड करते हैं तो नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड करने के बाद ये 60 के बजाय 70 डिग्री सेंटीग्रेड को अगर ये बॉईल होता है तो इसे कहते हैं हम elevation of boiling point. Elevate होता है ये, यानी कि बढ़ जाता है। और ये क्या हुआ, अब Freezing point के बारे में अगर हम समझते हैं तो Freezing point में ये डिप्रेस हो रहा है और boiling point के लिए हमने क्या पढ़ा, एलिवेट हो रहा, तो वहां बढ़ रहा है। 60 डिग्री सेंटीग्रेड के बजाय वो 70 डिग्री सेंटीग्रेड को बॉयल होता है, यानी कि वो हुआ एलिवेशन। और ये 10 डिग्री सेंटीग्रेड को फ्रीज होने के बजाय अगर ये नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड करने के बाद वही लिक्विड, वही मटेरियल 4 डिग्री सेंटीग्रेड को अगर ये, अ, सॉलिड यानी कि, अ, फ्रीज होता है तो इसे कहते हैं depression ऑफ Freezing point. मैं आपको एक अच्छा सा एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहता हूं।
आपको मालूम है हमारे इंडिया में सियाचिन एरिया है, जो कश्मीर एरिया में, कश्मीर में है सियाचिन, जहां का टेम्परेचर 45 डिग्री सेंटीग्रेड, माइनस 45 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। सियाचिन, सियाचिन का जो एरिया है हमारा माइनस 45 टू 47, 50 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास यहाँ का टेम्परेचर फॉल होता है, डाउन होता है, बहुत नीचे जाता है टेम्परेचर। और वहाँ ये जो फोर व्हीलर वगैरह रहते हैं, तो ये फोर व्हीलर वगैरह वहाँ इधर उधर जाने के लिए, वहाँ, अ, सैर करने के, यहाँ घूमने के लिए, यानी कि चौ-, यानी कि, अ, जगह चेंज करने के लिए जो आर्मी के लोग रहते हैं उनको ट्रैवलिंग करने के लिए जो कुछ भी फोर व्हीलर इस्तेमाल किए जाते हैं, उनमें जो कुछ भी पेट्रोल इस्तेमाल, इस्तेमाल किया जाता है वो पेट्रोल हमारा पेट्रोल नहीं होता, यानी कि हमारा पेट्रोल और उसी पेट्रोल में फर्क होता है। उसमें नॉन वोलेटाइल मटेरियल ऐड करके उसका Freezing point डिप्रेस किया वाला रहता है, डिप्रेस किया वाला रहता है, और वो यानी कि उसका जो Freezing point है वो जनरली जो टेम्परेचर रहता है उससे कम रहता है, इसलिए उसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आगे का एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूँ तो एरोप्लेन के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो एरोप्लेन के लिए जो, जो कुछ भी पेट्रोल इस्तेमाल किया जाता है वो पेट्रोल भी इसी तरह का रहता है, उसका Freezing point डिप्रेस किए वाला रहता है। हमारा जनरल पेट्रोल पंप नहीं होता। कितना भी छोटा सा एयरपोर्ट, कितना भी छोटा सा एरोप्लेन हो, वो अगर र-, सड़कों पे अगर उतरता भी हो तो पेट्रोल उसे अपने पेट्रोल पंप पे जाके वो पेट्रोल नहीं भर सकता, वो पेट्रोल इस्तेमाल नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी जो बर्निंग कैपेसिटी रहती है, उसका जो Freezing point रहता है वो बहुत अलग रहता है। इसीलिए ये Freezing point मैं आपको बता रहा हूं। ओके, तो देखो delta T F, delta T F means this is the delta T F, delta T F is the depression in freezing point, that is the solvent का टेम्परेचर है, जब वो सॉल्वेंट में रहेगा उस वक्त उसका टेम्परेचर रहेगा टी जीरो, और सोल्यूट ऐड करने के बाद उसका टेम्परेचर फॉल होगा, तो दोनों का जो कुछ भी डिफरेंस रहेगा, this difference is called as depression of freezing point. Okay, चलो आगे का पॉइंट मैं आपको यहां बताना चाहता हूं, इफेक्ट ऑफ सोल्यूट। अभी अभी मैंने आपको बता दिया, ये पूरा जो आगे मुझे आपको बताना था ये मैंने पहले ही आपको बता दिया है। क्या है इफेक्ट ऑफ सोल्यूट? अगर आप किसी भी सोल्यूट में, किसी भी सॉल्वेंट में अगर कोई नॉन वोलाटाइल सोल्यूट आप ऐड करते हैं तो उसका वेपर प्रेशर डिक्रीज होता है, ये आपको मालूम है। अगर उसका वेपर प्रेशर डिक्रीज होता है तो उसका boiling point एलिवेट होता है और उसका Freezing point डिप्रेस होता है, Freezing point कम होता है। तो सोल्यूट का Freezing point depression पे किस तरह से इफेक्ट होता है ये आपको मैं यहां बता रहा हूं। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको डेली लाइफ का देता हूं। आपके आसपास में, अड़ोस पड़ोस में कहीं आप आइसक्रीम वाले देखे होंगे, जो आइसक्रीम लगा, आइसक्रीम का गाड़ा वगैरह लगाते हैं। तो वो क्या करते हैं, देखो उनका जो आइसक्रीम का जो, अ, इस तरह से एक बड़ा, बड़ा उनका टोकरा रहता है, बड़ी गाड़ी रहती है उनकी, और गाड़ी के अंदर इस तरह से कुछ कैन रहते हैं और वो कैन में इस तरह से आइसक्रीम जो क्रीम रहता है वो अंदर भर देते हैं, लेकिन बाहरी बाजू में उन्हें आइस के गोले रखने पड़ते हैं, आइस रखना पड़ता है, आइस क्यूब रख देते हैं वो साइड से, साइड से आइस रख देते हैं और अंदर आइसक्रीम भर देते हैं। अगर आइसक्रीम में ही अगर आइस डाल दिए तो आइसक्रीम नहीं रहेगा, वो पानी बन जाएगा वो। तो इसलिए क्या करते हैं कि साइड में आइस क्यूब डाल देते हैं, आइस भर देते हैं साइड के साइड में, बाजू में। और आइस भरते वक्त और एक वो काम करते हैं, आप किसी को पता है, आपको किसी को अगर मालूम है तो मुझे आप यहां कमेंट करके बता सकते हैं, यानी कि आइस के साथ अंदर कौन सी चीज का मिक्सचर किया जाता है, ये कमेंट करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। मैं आपको सबको बोल रहा हूं कि कमेंट मत करो, दूसरा कमेंट मत करो, अपने आप, आप यानी कि अपने आप में जो कुछ भी आप यहां कमेंट करके चैटिंग कर रहे हो, ये चैटिंग मत करो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बहनों, ये मैं आपके लिए कर रहा हूं, ये टाइम पास नहीं कर रहा हूं मैं, ये, ये आपको पढ़ा रहा हूं। आपका कुछ तो जिंदगी में अच्छा बनोगे, आप कुछ तो करोगे, बड़े हो जाओगे, स्टडी करोगे, कभी-कभी ना मेरी जिंदगी में मेरी भी याद आएगी, इसलिए मैं ये आपको पढ़ा रहा हूं। चैटिंग मत करो, चैटिंग मत करो, ओके। मैं आपको एक बात पूछ रहा था, इसके साइड में जो कुछ आइस में मिक्स करके क्या भर देते हैं, इसके बारे में आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, ओके। तो देखो, the vapour pressure of liquid solvent get lowered, vapour pressure of liquid solvent get lowered due to addition of non volatile solute. अभी मैंने बता दिया है, नॉन वोलाटाइल सोल्यूट अगर हम ऐड करते हैं तो उसका Freezing point डिप्रेस हो जाता है, ओके, डिप्रेस हो जाता है, ओके। यहां कुछ बच्चों ने बता दिया है, साल्ट वगैरह बता दिया है, तो बरोबर है, साल्ट रहता है, जो जनरल साल्ट हम जो यूज करते हैं, कॉमन साल्ट, नमक, वो नमक भर देते हैं बाजू में आइस में। ये नमक क्यों भर देते हैं, तो उसका टेम्परेचर जब 4 डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे, अगर 4 डिग्री सेंटीग्रेड है, 4 डिग्री सेंटीग्रेड है और उसमें अगर आप नमक भर रहे हो तो वो जनरली 0 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास जाता है वो, और उसका जो मेल्टिंग पॉइंट रहता है, मेल्टिंग होने का जो उसका जो प्रोसेस रहता है वो थम जाता है, यानी कि स्टेब हो, स्टेबल होता है, वो ठहर जाता है, मेल्टिंग नहीं होता वो।
इसलिए नमक का इस्तेमाल किया जाता है। कभी-कभी आपने ये भी करके देखा है क्या? करके देखो, ये जो प्रैक्टिकल है ये अपने डेली लाइफ के एग्जाम्पल्स है। इसलिए आपको solution चैप्टर पढ़ते वक्त आपको किसी भी तरह की तकलीफ नहीं होगी और वो तकलीफ मैं सह लूंगा, आप नहीं सहने के। आप खाली पढ़ाई करो मेरे साथ, जो कुछ भी डाउट्स है वगैरह मेरे साथ शेयर करते रहो, शेयर करते रहो, पढ़ाई करते रहो। जो कुछ मैं बोल रहा हूँ यहाँ कमेंट करने के लिए कुछ बोल रहा हूँ तो वो कमेंट करने की कोशिश करो। आंसर आपका वो गलत हो या बराबर हो उससे कुछ मायने नहीं रखता, खाली आपको आप करो, कुछ ना कुछ करो। ओके, मैं आपको और एक एग्जाम्पल के बारे में आपको बताना चाहता हूं। जैसे कि अगर हम जनरल पानी लेते हैं, पानी अगर आप करके देखो बाद में, ये वीडियो खत्म होने के बाद एक ग्लास ले लो, पहला गिलास ले लो और गिलास में पानी थोड़ा सा आधा भर, आधा गिलास भरो और आधा गिलास में एक शक्कर डाल दो अंदर, शक्कर। शुरू में क्या करो, जो टेम्परेचर, जो गिलास में आप पानी ले रहे हो उसी गिलास का टेम्परेचर आप अपने हाथों से मेजर करो, उसे हाथों से उसे टेस्ट करो और बाद में क्या रो, क्या करो, उसी पानी में शक्कर मिलाओ और चम्मच से उसे थोड़ा सा स्टर करो और पूरी शक्कर उसमें डिसॉल्व करो। और डिसॉल्व करने के बाद बाद में उंगली अंदर डाल के देखो, उसका टेम्परेचर मेजर करो, उसमें क्या चेंज आता है ये भी मुझे आप बता दीजिए। और दूसरा एक एग्जांपल मैं आपको देना चाहता हूं, ग्लूकॉन डी, ग्लूकॉन ये ना ग्लूकॉन डी, कभी-कभी आप इंस्टेंट एनर्जी बोल के आप पीते होंगे। ग्लूकॉन डी क्या करो, गिलास में आप जो गिलास ले रहे हो, जो पेला ले रहे हो, उसमें क्या करो कि एक आधा घंटा, आधा पेला से ज्यादा यानी कि 75% पेला वहां भर दो पानी से और उसमें क्या करो, ग्लूकॉन डी ऐड करो, ग्लूकॉन डी ऐड करो और ग्लूकॉन डी ऐड करने के बाद उसे थोड़ा सा स्टर करो और वही गिलास आप थोड़ा टाइम के लिए, एक दो मिनट के लिए थोड़ा सा स्टेबल रखो और गिलास के बाहरी बाजू में कुछ आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं क्या, ये मुझे बाद में कमेंट करके, इसी वीडियो पे कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं, बता सकते हैं। यानी कि ग्लूकॉन डी ऐड करने के बाद गिलास के बाहर साइड में, बाहर की बाजू जो रहते वहां कुछ आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं क्या। और अंदर भी आप थर्मामीटर वगैरह है आपके पास तो अंदर थर्मामीटर डाल के आप देख सकते हैं। थर्मामीटर डाल के अगर टेम्परेचर मेजरमेंट करोगे तो टेम्परेचर इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है, ये भी मुझे आप कमेंट करके बता दीजिए। ओके, तो ग्लूकॉन डी ऐड करने के बाद उसका टेम्परेचर फॉल होता है, डिक्रीज होता है और जो कॉमन साल्ट हम इस्तेमाल करते हैं वहां भी कॉमन साल्ट ऐड करने के बाद उसका टेम्परेचर डिक्रीज होता है। ओके, ये मैंने आंसर आपको बता दिए। Okay, the addition of non volatile solute into the pure solvent lowers the freezing point of pure solvent. अभी मैंने आपको बता दिया है कि अगर हम सॉल्वेंट में, सॉल्वेंट में अगर कोई सोल्यूट ऐड करते हैं तो उसका non volatile solute, non volatile solute अगर हम ऐड करते हैं तो उसका Freezing point डिप्रेस होता है, वो कम हो जाता है। ओके, ओके, और उसके बाद हम आगे का पॉइंट देख रहे हैं। देखो तो आगे का क्या है, इसके बाद हम देखते हैं explain the graphically depression in freezing point. Freezing point का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हम अभी यहां पढ़ने वाले हैं। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बोले तो, अ, शुरू में, शुरुआती में, शुरुआती टाइम में ये प्योर सॉल्वेंट होगा और उसमें प्योर सॉल्वेंट जब होगा उस वक्त उसका जो कुछ Freezing point है वो हम टेस्ट करेंगे ये ग्राफ के जरिए, और उसमें सोल्यूट ऐड करने के बाद क्या बदल होता है, क्या चेंज होता है, ये भी हम देखेंगे। ओके, तो यहां देखो एक एक पॉइंट के साथ हम पढ़ेंगे। The relationship between lowering of vapour pressure and depression in freezing point was established by C M Guldberg. किसने बताया ये? ये देखो, ये नाम लिख के लो, ये नाम आपको अक्सर पूछा जाता है। अगर आप कोई यूपीएससी का प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर आप कोई NEET जी का प्रिपरेशन कर रहे हो, तो उसमें आपको ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए ये साइंटिस्ट का नाम आपको पूछा जा सकता है। यानी कि freezing, depression of freezing point ये फर्स्टली कौन से साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया, तो देखो C M Guldberg in 1870 and F M Raoult in 1878, यानी कि 8 सालों के डिफरेंस के बाद इन्होंने ये पढ़ने की कोशिश की है। क्या बताया इन्होंने? The C M Guldberg 1870 and F M Raoult in 1878 में इन्होंने इनके बारे में यानी कि Freezing point के बारे में कुछ उन्होंने स्टडी किया है। तो देखो, the first satisfactory theoretical treatment was given by J H Van't Hoff. Satisfactory, satisfactory बोले तो समाधानकारक, समाधान हो गया, यानी कि इस तरह से एक्सप्लेनेशन दिया उन्होंने कि जिन लोगों ने ये पढ़ा, जिन लोगों ने ये समझने की कोशिश की तो उनका सेटिस्फैक्शन हुआ, यानी कि एक थ्योरी के बारे में एक अच्छी तरह से एक्सप्लेनेशन करने की उन्होंने कोशिश किया है। ओके, उसके बाद हम देखते हैं the variation of vapour pressure of pure liquid. The variation of vapour pressure of pure liquid, pure liquid solvent. देखो वेरिएशन, वेरिएशन बोले तो चेंजेस, चेंजेस, चेंजेस किस तरह से? The variation of vapour pressure of pure liquid solvent, pure solid solvent and solution of non volatile solute is shown in the figure. यहां जो आप यहां ग्राफ देख रहे हैं, ये देखो, ये ग्राफ में मैंने क्या-क्या दिखाया। देखो लिक्विड सॉल्वेंट है, दूसरा एक solution है, लिक्विड सॉल्वेंट है, solution है। देखो यहाँ क्या क्या बता रहा हूं मैं, variation of vapour pressure of pure liquid, pure liquids, pure liquid solvent, इस तरह से प्योर लिक्विड सॉल्वेंट, उसके बाद pure solid solvent, pure solid solvent and solution of non volatile solute. इस तरह से ये तीनों का ग्राफ आपको यहां दिखा रहा हूं मैं, यहां आपको, आपके लिए मैंने मेंशन किया है। ओके, तो इसमें से क्या है, देखो एक एक पॉइंट का हम पढ़ाई करते हैं। A B is the solid vapour sublimation curve, कौन सा है? ए बी, ये देखो यहां का ए और ए बी, ए बी यहां तक है, ये खाली ग्राफ कहां तक है? ए से लेके यहां खाली बी तक है। ये एरो नहीं है, या नहीं तो आप एरो समझ जाओगे। This is not arrow, this is not arrow, okay, this is the pressure. ये वेपर प्रेशर इधर से आया और इधर ए टेम्परेचर से, ए, इधर से ये क्या आया, Freezing point का टेम्परेचर आया इधर से। ओके, तो इस तरह से तो देखो सॉलिड वेपर, देखो A B is the solid vapour sublimation curve है, देखो ये सॉलिड वेपर सब्लिमेशन कर्व है, okay, of the solid solvent. While the C D, कहां है ये सी डी? देखो यहां सी डी है, इधर से ये देखो this is the C D, C और ये डी, सी से लेके डी तक है ये देखो, ओके, सी डी। तो क्या है, C D is the liquid vapour pressure curve. ये जो सी डी है ना, ये सी डी है लिक्विड वेपर प्रेशर कर्व, और जो ई ए बी है ना, ये सॉलिड के बारे में कर्व है। ओके, जो आगे का जो कर्व है, ये जो ई एफ है, ई एफ, तो आगे क्या देखो, at the freezing point solid and liquid phases have identical vapour pressure. किसका? At the freezing point solid liquid phases, solid और liquid phases have identical vapour pressure. Identical बोले तो दोनों का वेपर प्रेशर नियरली इक्वल होता है, आइडेंटिकल रहता है। आइडेंटिकल बोले तो एक नियरली सेम, नियरली इक्वल रहता है, उसे हम आइडेंटिकल कहते हैं। यानी कि इस तरह से ये आपको मैंने तीन ग्राफ यहां दिखाए हैं। तो, uh, at the freezing point the solid and liquid phases have identical vapour pressure, यानी कि सॉलिड एंड लिक्विड का जो कुछ भी वेपर प्रेशर रहेगा, इन दोनों का वेपर प्रेशर कंप्लीटली इक्वल रहता है। ओके, तो आगे का पॉइंट देखो, देन एट पॉइंट बी, ये देखो बी पॉइंट यहां मैंने आपको बताया, at point B the two forms have same vapour pressure, two forms have same vapour pressure, have same vapour pressure. ये देखो इस तरह से ये जो है एट पॉइंट बी, यानी कि बी पॉइंट के जगह क्या होता है, the two forms have same vapour pressure. ये देखो इसका same vapour pressure, therefore the T zero, the temperature corresponding to B must be freezing point of pure solvent.
यानी कि ये जो यहाँ का जो टेम्परेचर रहता है, ये टेम्परेचर हम क्या इमेजिन करते हैं, Freezing point इमेजिन करते हैं। किसका, यानी कि जो कुछ भी इधर से ये सॉलिड का आएगा, ये लिक्विड रहेगा, इस तरह से इन दोनों का ये एक आइडेंटिकल वेपर प्रेशर दोनों का रहता है, एक जंक्शन पॉइंट रहता है, यानी कि बोथ are in coexist. अगर इनमें से किसी का भी थोड़ा सा टेम्परेचर अगर कम होता है, टेम्परेचर कम होता है तो सॉलिड में कन्वर्ट होगा, और थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ेगा तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। When the solute is dissolved in solvent, इसके बाद क्या कर रहे हैं हम, solute is dissolved in solvent, यानी कि प्योर सॉल्वेंट जब रहता है उस वक्त उसका Freezing point रहता है टी जीरो। उसके बाद हम उसमें सोल्यूट ऐड करते हो, non volatile solute, dissolved the solvent. देखो solute is dissolved in solvent, the vapour pressure of solvent is lowered. Vapour pressure क्या होता है उसका, लोअर होता है, डिक्रीज होता है, and can no longer freeze at temperature T zero, can no longer, यानी कि उससे आगे वो फ्रीज नहीं होगा। और एक बार देखो, the vapour pressure of solvent is lowered, vapour यानी कि नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड करते ही उसका वेपर प्रेशर लोअर होता है, डिक्रीज होता है, okay, can no longer freeze at temperature T zero, या यानी कि अभी अगर वो सॉल्वेंट अगर टी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड को अगर फ्रीज होता है, समझो एक सॉल्वेंट है और वो T, T zero degree centigrade को वो फ्रीज होता है, और उसमें ही हमने क्या किया, उसमें ही हमने सोल्यूट ऐड किया, नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड किया, तो नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड करने के बाद ये टी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड को फ्रीज नहीं होगा, इसका Freezing point डिप्रेस होगा, यानी कि कुछ तो माइनस डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर वहां गिरेगा, उस बॉडी का टेम्परेचर डाउन होगा, यानी कि उसका Freezing point भी डिक्रीज हो सकता है। ओके, तो इसी तरह से at new equilibrium is established, नया इक्विलिब्रियम आपको तैयार होने को मिलता है। अब ये न्यू इक्विलिब्रियम बोले तो क्या, सॉलिड फॉर्म का वेपर प्रेशर और लिक्विड फॉर्म का वेपर प्रेशर दोनों का जो इक्विलिब्रियम रहता है, अभी ये टी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे है शुरू में, सोल्यूट ऐड करने से पहले जो कुछ भी सॉल्वेंट रहेगा उसका और उसके सॉलिड का वेपर प्रेशर का इक्विलिब्रियम है टी जीरो, लेकिन सोल्यूट ऐड करने के बाद, नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड करने के बाद ये वैल्यू डिक्रीज होगी। तो किस तरह से देखो, तो then new equilibrium is established at point E, यानी कि नया इक्विलिब्रियम पॉइंट तैयार होगा, नया। अभी अभी जो हम जो देख रहे हैं अभी अभी के कालावधि में, अभी सब सोसाइटी के जो कुछ भी संकेत है ये पूरे संकेत बदल दिया है इस कोरोना वायरस ने।
यानी कि पहले क्या होता था, अगर किसी पर्सन की अगर कहीं शादी है तो उसी शादी में बहुत से सैकड़ों लोग जमा होता, होते थे। अभी शादी के लिए खाली दो या तीन लोगों की ज़रूरत है, खाली दो या तीन लोग, दो यानी कि एक मियाँ बीवी दोनों भी है, एक दूसरे को माला डाल दी, शादी हो गई। लेकिन उन्हें कुछ पंडित जी वगैरह जो साथ में लगते हैं, घर के माँ बाप वगैरह, चलो रहना है बोल के रह जाते हैं, रहते हैं अभी, क्योंकि कम से कम उतने तो साथ में रहे। इसलिए लड़की के माँ बाप, लड़के का माँ बाप, ये दोनों की यानी कि चार और एक पंडित जी पांचवा, और ये दोनों ये कितने सात जनों में ही शादी हो रही है अभी। यानी कि सोसाइटी के पूरे नियम बदल दिए इस कोरोना वायरस ने। अगर कुछ किसी व्यक्ति का देहांत होता है, निधन होता है, तो उसके अंत विधि के लिए खाली चार पांच लोग ही रह रहे। यानी कि जीने के हमारे जो कुछ भी वसूल है, जीने के हमारे जो कुछ भी तरीके हैं, अब धीरे धीरे बदल रहे हैं। और अभी जो एजुकेशनल सिस्टम है हमारी, अभी हम जो स्कूल कॉलेजेस में जाके पढ़ सक पढ़ते थे, यानी कि ट्यूशन्स लगाते थे, ट्यूशन लगाते थे, पैसा खर्चा करते थे, अब आगे चल के ये सिस्टम पूरा बदलने वाला है। पूरे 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 एक कोरोना वायरस पूरा बदल रहा है सबको। यानी कि आगे चल के बच्चों को ये पता, अभी अभी पता चल रहा है कि यूट्यूब पे है, बहुत सारे सोशल मीडिया पे है, तो ऑनलाइन कोचिंग हमें बहुत अच्छी तरह से मिल सकती है, बच्चों को ये पता हो रहा है। तो धीरे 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 जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस भी पूरी बदलने वाली है, सिस्टम को बदलने वाला है। उसी तरह से यह देखो, हमारे सोसाइटी में अब कोरोना वायरस आके ठहरा है। ये कोरोना वायरस सोल्यूट है, समझो कोरोना वायरस क्या है, सोल्यूट है, हमारे सोसाइटी में आ गया है। तो हमारे जीने के जो नियम है, जो हमारे रूल्स है, ये पूरे बदल रहे हैं। यानी कि पहले क्या करते थे, कहीं भी एक सोसाइटी का अगर कोई प्रोग्राम है तो प्रोग्राम में अगर कोई आदमी कोई आदमी नहीं आते, अगर लोग नहीं आते, तो जो प्रोग्राम ले रहा है उसकी इज्जत बहुत कम होती है, यानी कि उसकी सोसाइटी में उसका इंप्रेशन नहीं है, इस तरह से समझ सकते समझते थे लोग। और शादी में प्रोग्राम में जितने लोग ज्यादा उतनी इज्जत उसकी ज्यादा। लेकिन अभी अभी के अगर आप नियम देखोगे तो जितनी शादी में लोग ज्यादा, उसके ऊपर उतनी ज्यादा उतनी बड़ी केस दायर हो रही है। आपको तो मालूम है ना, यानी कि ये कोरोना वायरस है, ये कोरोना वायरस सोल्यूट की तरफ हमारे समाज में, हमारा समाज सॉल्वेंट है, समझो हमारा समाज एक सॉल्वेंट है, और ये सॉल्वेंट में एक कोरोना वायरस सोल्यूट ऐड कर दिया, तो इसके बाद जो समाज में जो कुछ भी पीपल्स कलेक्ट होने का जो संख्या थी, ये संख्या अब फ्रीज हो गई है, वो डिप्रेस हो गई है, वो कम हो गई है। यानी कि कोरोना वायरस का सोल्यूट ऐड करने से हमारा सोसाइटी का सॉल्वेंट का Freezing point डिप्रेस हुआ है, ये आपकी समझ में आया होगा। ओके, तो इसी तरह से मैं देखो, where the vapour pressure of solvent of solution and solid solvent become identical. और एक बार बताता हूं, देखो, a new equilibrium is established, नए नए रूल, नए वसूल उसूल निर्माण हो रहे हैं।
नए नए प्रघात हो रहे हैं। उसी तरह से एट पॉइंट ई, कहा ये देखो ई पॉइंट है, ये जो ग्राफ में पॉइंट है ना, ई पॉइंट है। क्या है देखो, where the vapour pressure of solvent of solution, solvent of solu-, solvent of solution and solid solvent become identical, दोनों कंप्लीटली इक्वल हो जाते। ओके, उसके बाद द टेम्परेचर टी जो रहेगा बाद में डिप्रेस होने के बाद, the temperature T corresponding to the point E, ये जो पॉइंट ई रहेगा ना यहां का, corresponding to the point E, then where the vapour pressure curve of solution intersect the sublimation curve, intersect the sublimation curve is the freezing point of the solution. इसे क्या करता है वो, इंटरसेक्ट करता है इस तरह से, इस तरह से कंप्लीटली इंटरसेक्ट करके एक सब्लिमेशन कर्व आपको यहां देखने को मिलता है। ओके, तो इस तरह से मैंने आपको ये Freezing point depression के बारे में मैंने आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश की है। आगे का पॉइंट क्या है इसमें, the vapour pressure curve of solution EF, ये देखो यहां ईएफ है, ये ईएफ कर्व है। ये ईएफ कर्व क्या बताता है, the vapour pressure curve of solution EF, solution EF का, okay, always lies below the vapour pressure curve of pure solvent. Pure solvent का जो कुछ भी ये प्योर सॉल्वेंट का जो कर्व रहेगा इससे ही थोड़ा सा ये क्या रहता है, कम रहता है। Hence the intersection of vapour pressure curve of solution and solid, देखो curve of solution and solid solvent can occur only at a point lower than T zero. T zero से ये क्या होता है, कम होता है। इस तरह से मैंने आपको यहां बताया है। Therefore any solution of the solute must have freezing point T zero lower than that of the pure solute. और किसी ही solution के बारे में ये आपको देखने को मिलता है, यानी कि अगर कोई प्योर सॉल्वेंट है उसमें अगर हम सोल्यूट ऐड करते हैं तो उसका वेपर प्रेशर डिक्रीज, ये एक मेन थीम है। मेन थीम है नॉन वोलाटाइल सोल्यूट ऐड करना ना ऐड करना। ऐड करने के बाद वेपर प्रेशर डिक्रीज होता है, वेपर प्रेशर डिक्रीज होने के बाद उसका boiling point पे भी परिणाम होगा, और उसके साथ साथ अगर दूसरा कोई सब्सटेंस है, दूसरा कोई लिक्विड है, तो उसके Freezing point के ऊपर भी ये परिणाम करेगा। तो इस तरह से ये हम यहां पढ़ रहे हैं। ओके, यानी कि यहां नॉन वोलाटाइल सोल्यूट, सॉल्वेंट, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है। तो अभी देखो ये क्या है, T zero is the temperature freezing point at solvent condition and T is the temperature, it is the, this is the freezing point and this is at, uh, after adding the solute in solvent. Solute add करने के बाद का Freezing point है और सोल्यूट ऐड करने से पहले अगर ये दोनों का हम डिफरेंस लेते हैं तो this difference is called as freezing point depression, is the lowering of lowering और depression of freezing point, lowering और depression of freezing point.
It is the difference in the freezing point of pure solvent and solution. The magnitude of delta TF depends both on the nature of solvent of delta TF and concentration of solution. ये पॉइंट थोड़ा सा स्पेशली आप याद रखो। क्या है इसमें? The magnitude of delta TF, यानी कि जो कुछ भी ये डिफरेंस रहेगा, जो कुछ भी depression रहेगा, depression बोले तो क्या समझो, ये शुरू में, अ, समझो मैंने आपको एग्जांपल दिया था 10 डिग्री सेंटीग्रेड शुरू में था और उसके बाद ये हो गया 4 डिग्री सेंटीग्रेड, और ये दोनों का डिफरेंस कितना आया था, तो डिफरेंस is called as 6 degree centigrade. तो ये रहा डेल्टा टी एफ, ये डेल्टा टी एफ है, यानी कि depression इन Freezing point. कितने डिग्री सेंटीग्रेड से ये डिप्रेस हुआ, तो this is depressed by 6 degree centigrade after adding the non volatile solute in solvent. Okay, तो आगे क्या देखो, the magnitude of delta T F depends, delta T F किसके ऊपर डिपेंड है देखो, तो डेल्टा टी एफ बोले तो Freezing point depression किसके ऊपर डिपेंड है, तो ये डिपेंड है nature of solvent of delta T F, nature of solvent of delta T F, okay, and concentration of solution. जो कुछ भी कॉन्सेंट्रेशन रहेगा solution का, solution का जो कुछ भी कॉन्सेंट्रेशन रहेगा उसके ऊपर इसका depression डिपेंड करता है। एक डेली लाइफ का एग्जांपल मैं आपको देता हूं जो कि आपके घर में आप अक्सर देखते हैं। हमारे बालों को हम ऑयल लगाते हैं, तेल लगाते हैं, तो कोकोनट ऑयल लगाते हैं, जो कि हम मार्केट से पैराशूट वाला कोकोनट लाते हैं, कोकोनट ऑयल लाते हैं, बॉटल में रहता है, तो विंटर सीजन में वो जम जाता है, बराबर है ना, विंटर सीजन में वो जम जाता है। अगर उसे बाहर निकालना है बोले तो हमें काड़ी वगैरह उंगली वगैरह डाल के अंदर से निकालना पड़ता है। और दूसरी एक ऑयल बॉटल मैं आपको बताता हूं, जास्मिन वाला, जास्मिन मालूम है ना आपको, मालूम होगा, सबको मालूम होगा जास्मिन, जिसमें से थोड़ा सा वो सुगंधी रहता है, वहां से थोड़ा सा परफ्यूम वगैरह जैसा सेंट आता है हमें। अगर वो जास्मिन वाला अगर ऑफ ऑयल देखते हैं, दोनों बोतल अगर आजू बाजू में रख देते हैं तो जास्मिन वाला तेल फ्रीज नहीं होगा, फ्रीज नहीं होगा वो। और ये जो हमारा जो जनरल कोकोनट ऑयल है ये फ्रीज होता है। ये क्यों होता है? तो जो जास्मिन वाला जो सब्सटेंस रहता है उसमें एंटी रेफ्रिजरेंट ऐड किया हुआ रहता है। एंटी रेफ्रिजरेंट, एंटी रेफ्रिजरेंट बोले तो उसे वो फ्रीज नहीं होने देता, मुझे जमने नहीं देता हो। उसका टेम्परेचर कितना भी हम कम करें लेकिन उसका फ्रीज नहीं होता हो, इसलिए हम उसे कहते हैं एंटी रेफ्रिजरेंट मटेरियल। और एंटी रेफ्रिजरेंट मटेरियल बोले तो क्या है? That is the non volatile solute.
Added in that jasmine oil. Okay, और अगर आप वो बोतल देखते हैं, बोतल अगर आप बोतल देखते हैं, मैं आपको बोतल दिखाता हूं, बोतल के ऊपर एक छोटा सा नाम भी लिखा हुआ रहता है, solvent delta T F and the concentration of solution है। ओके, ये दिखाऊंगा, तब तक हम आगे का पॉइंट देखते हैं। For dilute solutions, dilute solution, dilute बोले तो कॉन्सेंट्रेशन, मैंने आपको बताया था कॉन्सेंट्रेशन ऑफ solution के ऊपर भी है, यानी कि solution का जो कुछ भी कॉन्सेंट्रेशन रहता है उसके ऊपर भी उसका रेफ्रिजरेंट डिपेंड करता है। हम्म, ये नहीं क्या हूं, जास्मिन वाला नहीं क्या बॉटल? ओके, खत्म हो गई है, लॉकडाउन है, खत्म हो गया है, चलो लॉकडाउन पे हर चीज एडजस्ट हो जाती है। तो फॉर डायल्यूट solution, जास्मिनची बॉटल नाही का, जास्मिनची बॉटल, त्या बॉटलवर कंटेंट लिहिलेलं असतं, कंटेंट। तो उसी कंटेंट में अगर आप जास्मिन की बोतल देखोगे, जास्मिन ऑयल की, तो उसके ऊपर कंटेंट लिखा होता है और कंटेंट में एंटी रेफ्रिजरेंट मटेरियल ऐसा लिखा हुआ रहता है उसमें। ओके, तो देखो for dilute solution, dilute solution के लिए कॉन्सेंट्रेशन का तो मैंने बता दिया, of different solutes for a given solvent. For देखो, for dilute solutions of different solutes for a given solvent delta T F varies linearly. शुरू में मैंने आपको बता, बता दिया था लिक्विड का एंटी रेफ्रिजरेंट वगैरह अलग रहता है। और दूसरा अगर ये देखते हैं, मैंने पेट्रोल के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि हर एक पेट्रोल एक जैसा नहीं होता, पेट्रोल में कंटेंट डिफरेंट होते हैं और कौन से कंडीशन में और कहां उसका इस्तेमाल हो रहा है उसके हिसाब से उसके अंदर कंटेंट मिलाए जाते हैं। एंटी रेफ्रिजरेंट मटेरियल अगर ठंड एरिया, ठंडे एरिया है तो वहां एंटी रेफ्रिजरेंट मटेरियल्स अंदर ऐड किए हुए रहते हैं और वो कम से कम कितना भी डिग्री सेंटीग्रेड अगर टेम्परेचर डिक्रीज हुआ फिर भी वो रेफ्रिजरेंट नहीं होते। ओके, लीनियरली वो चेंज होता है with the concentration irrespective of the nature of the non volatile, non volatile, non volatile electric electrolyte solute. तो इस तरह से हम कुछ इलेक्ट्रोलाइट वगैरह ऐड करते हैं, non solute, non volatile solute add करते हैं, तो इस तरह से उनके Freezing point में एक बदल करते हैं। ओके, तो आगे और पॉइंट क्या है, the depression of freezing point is proportional to the lowering of vapour pressure. ये सबका कंपैरिजन है, इसके ऊपर आपको स्पेशली एक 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 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है। देखो इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकता है, इसके ऊपर भी आ सकता है। किसके ऊपर डिपेंड है? The magnitude of delta T it depends on nature of solvent and concentration of solution.
Which is correct from following, which is correct from following. इसमें से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यानी कि हर एक सेंटेंस में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हो सकता है, आपके लिए तैयार हो सकता है। Okay, the dilute solutions of different solute of a given solvent, delta T F varies linearly, linearly बदलता है, जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन बदलता है वैसे वैसे उसका depression ऑफ Freezing point भी बदलता है। Okay, of non volatile solute and electrolytes. Okay, then आगे का पॉइंट क्या है, the depression of freezing point is proportional. Proportional बोले तो depression of freezing point is proportional to the lowering of vapour pressure. जितना वेपर प्रेशर डिक्रीज होता है उतना ही Freezing point डिप्रेस होता है। With both are directly proportional to each other. यानी कि आपको मालूम है अगर सोल्यूट में अगर हम नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड करते हैं तो वेपर प्रेशर लोअर होता है, वेपर प्रेशर लोअर होता है यानी कि उसका boiling point भी डिप्रेस होता है, नीचे जाता है। और जितना वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा उतना ही उसका boiling point, अ, Freezing point डिप्रेस होगा। ओके, boiling point के बारे में मैंने एलिवेशन ऑफ boiling point आपको बता दिया है। Okay, pressure, hence vapour pressure, और आगे क्या है देखो, the hence to the mole fraction of solute, thus the dilute solutions के बारे में। ओके, आगे का पॉइंट देखो, this one is the delta T F. Delta T F is directly proportional to the P one zero minus P. But what is this P one zero? The P one zero is the vapour pressure of pure solvent, pure solvent. और ये वेपर प्रेशर है सोल्यूट ऐड करने के बाद का ये वेपर प्रेशर है। अगर इस दोनों का अगर हम इस तरह से देखते हैं तो देखो, then greater the lowering, lowering vapour pressure, greater the lowering of vapour pressure, that is the P one zero minus P, greater will be the depression of freezing point. ये भी पॉइंट आपको थोड़ा सा स्पेशली अंडरलाइन करके रखो, आप अगर लिख के ले रहे हैं तो इसे भी थोड़ा सा अंडरलाइन करके रखो। क्या है, जैसे जैसे वेपर प्रेशर लोअर होगा उसी तरह से साइमल्टेनियसली उसका वेपर, अ, उसका Freezing point भी डिप्रेस होगा, क्योंकि ऊपर ही मैंने आपको बता दिया है this is the directly proportional to the lowering of vapour pressure. Depression of freezing point is directly proportional to the lowering of vapor pressure, and then it has been proved from purely thermodynamic consideration and confirmed experimentally that the freezing point depression of any solution is directly proportional to the molality of the solution. Molality यानी कि जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन उसका बढ़ता है वैसे वैसे वेपर प्रेशर भी डिक्रीज होता है, और जैसे जैसे वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा उसी तरह से साइमल्टेनियसली उसका क्या चेंज होगा, Freezing point पे डिप्रेस होगा और boiling point में और इसी Freezing point में एक तरह का आपको चेंज देखने को मिलेगा, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा डिफरेंस ज़्यादा बढ़ता जाएगा। इस तरह से मैंने आपको ये बताया। Okay, thus the delta T F is proportional to M. Molality कहा है मैंने, that is the M is the molality of the solution. ये देखो और एक बार delta T F is directly proportional to the molality. ये देखो मैंने यहाँ दिखाया है मैंने आपको, it has been proved that, prove किया है क्या, purely thermodynamic consideration and confirmed, confirm करके देखा है एक्सपेरिमेंटली, एक्सपेरिमेंट करके देखा है that the freezing point of depression of any solution, किसी भी solution के बारे में इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्या है, freezing point depression is directly proportional to the molality of the solution. यानी कि किसी भी solution में अगर आप सोल्यूट ऐड करते हैं तो वेपर प्रेशर डिक्रीज होता है, वेपर प्रेशर डिक्रीज होने के बाद उसका Freezing point भी डिप्रेस होता है। और ये Freezing point depression और Freezing point और मोलालिटी, इन दोनों का क्या रिश्ता है, ये रिश्ता, ये रिलेशन हम आगे देखने वाले हैं। तो देखो delta T F is equal to K F into M, K F into M, ये क्या है देखो, delta T F is directly proportional to the M, M is the molality of solution. और ये प्रोपोर्शनैलिटी साइन हम निकालते हैं तो इसके बराबर अगर हम लिख देते हैं इस इक्वेशन को तो delta T F is equals to K F into F है। तो ये के एफ इंटू एफ क्या है, तो देखो आगे मैं आपको बता रहा हूं। तो देखो K F is the proportionality constant called molal depression in freezing point constant. Molal depression क्या है ये, molal depression in freezing point constant. और नहीं तो दूसरा सिंबल इसे, इसका दूसरा भी वर्ड है cryoscopic constant of freezing point depression constant. Cryoscopic constant of freezing point depression, cryoscopic constant, यानी कि के एफ जो सिंबल है, ये K F symbol this is the freezing point depression का ये एक कांस्टेंट है। जहां की अगर हम इस तरह से लेते हैं delta T F is proportional to M, तो delta T F is equals to K F into M. तो दिस इज द रिलेशन। और इसी रिलेशन में जो कुछ भी के एफ आता है तो K F is the proportionality constant and that proportionality constant is called as cryoscopic constant of freezing point depression. Okay, एक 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 पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं। समझो अगर हम जो मोलालिटी उसका जो कॉन्सेंट्रेशन हम एक यूनिट कंसीडर कर रहे हैं, अगर वो वैल्यू अगर हम एक यूनिट कंसीडर करते हैं, एक वैल्यू कंसीडर करते हैं, एक मिनट यहां कुछ तो थोड़ा सा ओके, थोड़ा सा कलर बदल रहा था। तो देखो या मैंने आपको बताया है, क्या बताया देखो, तो this one is This one is M is one unit value हमने इमेजिन की है। तो delta T F is equal to क्या है, के एफ है। Delta T F is equals to K F के बराबर आएगा। अगर ये के एफ के बराबर आता है तो आगे का पॉइंट क्या है देखो, hence the cryoscopic constant is defined as, इसकी definition, the depression in freezing point produced by dissolving 1 mole of solute, that is the 1 kg of solvent, that is the molal solution. और एक बार, the depression in freezing point produced, the depression in freezing point produced by dissolving 1 molal solute in 1 kilogram solvent. बार बार थोड़ा सा देखो, स्पेशल डेफिनेशन है ये, क्या है, the depression in freezing point produced, depression in freezing point produced किसने, बाय डिसॉल्विंग, किसको डिसॉल्व किया, सोल्यूट को। कितना डिसॉल्व किया, तो हमने डिसॉल्व किया 1 मोल ऑफ सोल्यूट डिसॉल्व किया, लेकिन कितने में डिसॉल्व किया, 1 किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट में। अगर 1 मोलाल ऑफ सोल्यूट अगर हम 1 किलोग्राम सॉल्वेंट में अगर डिसॉल्व करते हैं तो उसका जो कुछ भी Freezing point depression होता है, that freezing point depression is called as 1, that is called as a cryoscopic constant, that is called as 1 cryoscopic constant, that is the K F. समझ में आया आपको? 1 मोलाल कॉन्सेंट्रेशन का सोल्यूट अगर हम 1 किलोग्राम सॉल्वेंट में ऐड करते हैं तो जो कुछ भी वैल्यू आपको मिलेगी that value is called as cryoscopic constant. एक देखो और एक बार बता रहा हूं, 1 mole of solute dissolved in 1 kilogram of solvent, जो कुछ भी Freezing point डिप्रेस होगा, जितना भी कुतना, जितना भी जो कुछ भी अमाउंट से डिक्रीज होगा, that decreased amount is called as cryoscopic constant and that constant is called as K F. Okay, और आगे का देखो last one point, then, then the from equation first, जो मैंने इससे पहले दिया था आपको, क्या था, delta T F is equal to K F into M है, दिया था ना, K F equals to F. Okay, delta T F is equal to K F into M, but here K F के बराबर अगर हम इसे लिख देते हैं, इसी इक्वेशन को अगर हम के एफ के बराबर लिख देते हैं तो K F is equals to delta T F divided by M. This is the cryoscopic constant, cryoscopic constant. Okay, और hence the unit of K F is, क्या है इसका unit, is K kilogram per mole, K for kelvin kilogram per mole. ये के फॉर केल्विन है और ये किलोग्राम है और ये पर मोल है। ओके, केल्विन पर किलोग्राम मोल है। इस तरह से ये वैल्यू मैंने आपको यहां दी दी है। ओके, तो इसके बाद हम आगे का पॉइंट देखते हैं, what is cryoscopy.
Okay, what is mean by cryoscopy and cryoscopic constant बोले तो क्या है, इसके बारे में भी हम थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं, आगे के पॉइंट में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये क्रायोस्कोपिक जो कांस्टेंट है, क्रायोस्कोपिक क्या है, इसके बारे में हम आगे देखते हैं। अभी तक आपको ये वीडियो कैसा लगा, ये वीडियो में जो आपको कुछ समझ में आया है क्या नहीं, आपको कुछ डिफिकल्टीज है, अगर आपको ये वीडियो की यानी कि Freezing point depression आपको समझ में आया है तो इसे आप वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इतना टाइम अगर आपके लिए मैं निकालता हूँ, समय निकालता हूँ, तो आप भी मेरे लिए एक छोटा सा समय निकालिए, एक इसे शेयर करिए, क्योंकि आपके लिए मैं इतना टाइम दे रहा हूं तो मेरे लिए कुछ तो टाइम दे दो आप, और इसे शेयर करो, अपने दोस्तों तक शेयर करो। अगर ये आपको अच्छा लगता है तो लाइक भी करो, अगर लाइक भी नहीं करते हैं तो बहुत बुरा लगता है, बुरा लगता है बहुत। इतना टाइम देखकर भी आप अगर इसे लाइक करते नहीं, करते नहीं तो यार चलो वो आपकी मर्जी है, क्या करना है सो नहीं करना है वगैरह। ओके, तो आज के वीडियो के लिए अभी हम यहाँ ठहरते हैं, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय। आगे का पॉइंट हम आगे की वीडियो में देखते हैं।